रोटरी क्लब आफ नालंदा के पहले प्रोजेक्ट में ही नालंदा के डियेम योगेंद्र सिंह ने कलब के कार्यकलापों की सराहना की। करना है। उन्होंने कहा कि उसी के तहत हम लोग निरंतर वैक्सीनेशन का काम करवा रहे हैं। अब तक पूरे जिले में एक चौथाई लोगों का टीका करण किया जा चुका है और जुलाई माह तक हम लोग सभी का टीका करण करवाएंगे। उन्होंने खासकर रोटरी क्लब आफ नालंदा द्वारा लगाए गए वैक्सीनेशन शिविर के व्यवस्था की सराहना की। इस तरह लोग यार। इसमें आप देखेंगे कि प्रतेव दिन मुझे एकाद केंड़ पर जाने का मोका मिलता है। और मैं देखता हूँ आपर जो इंकिसरी रहते हैं। उनसे भी मैं इंट्रेक्ट करता हूँ कि आपि उन्होंने अब तक क्योंके क्यों नहीं लिए। तो अलग-अलग बास पर क केसी कर रहे हैं कि वैक्सीन सुरक्षित है और यह एक मात्र जो है सुरक्षा का जो कोविड है उससे अभी तक आएक उपाय है। तो आप देखेंगे कि लगातार सहर में भी जो केंद्र हैं वैक्सिनेशन सेंटर्स हैं उनकी भी संख्या बढ़ रही है। हम लोगों ने कुछ एक्स्क्लूसिव वीमेन सेंटर भी खोले हैं जहां पर महिलाओं को ठीका दिया जा रहा है। बाकि हमारे सबी सेंटर्स पर सभी चलिए ठीका उप्लब्द है। और प्रतेव की बहुत बड़ी मात्रा में जो प्लब्द रहती हैं। हम लोगों का लक्ष है कि 15 जुलाई तक हम लोग इस ताहून को 100% वैक्सिनेट करें। और इसके बाद में फिर हम लोग बाती ही जगों पर करें। आज के गेट में अगर हम लोग देखेंगे तो पूरे जिले की लगभग एक चौताई आबादी को हम लोगों ने किका प्रत कर दिया है। तो सभी लोगों से मेरी बुजारिस है आप लोगों के माध्यम से कि जिल लोगों ने अगर टिका नहीं लिया है। वो अपने नजबीशी के अंदर पर आकर के पना टिका लें। और हम लोगों ने नाहीं तुनाहीं की साकेंद्र भी खुला हुआ है। वहाँ पर भी आतर के ले सकते हैं। जहां भी शुधा हो जहां भी उनको आसान लगी वहाँ पर ये तुका लें। इसके अंदर पर रोटरी के यहां पर संथन के पनाविकारी हैं। इन लोगों ने कापी अच्छे इंतिजामात किये हैं। आप देखेंगे। वहाँ पर रजिस्ट्रेशन से लेकर के ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कीटा देने के योस्ता, उसके अप्यार के योस्ता, सारी चीजों का बहुत अच्छा यहां पर खिया गया। और यह पूरा इलाफा बहुत धनी बस्ती है। तो मैं रही कहना चाहूँगा कि जोभी कीका अभी तक कीका करन के भियान चलाए गए। सुरियाति दौर में सभी में यह पाया गया कि लोगों को कुछ दिमाग में तभीके-तभीके के भ्रम रहते हैं। इसमें भी हमने देखा जैसे करनी भाई के इन पर गया था। जो रहता है जो गलत हैमी है लोगों के बीच में यह कहीं से भी सोचल मेडिया से यह दूसरे सुरूप से आ जाती है। आगे आने वाले दिनों में हम लोग अभियान भी चलाएंगे कि जिन लोगों ने ठीका नहीं लिया है अगर वो लोग दुकान क्षों रहे हैं कुछ वैसा काम कर रहे हैं जहांपर दूसरे लोग आते हैं तो अम लोग की तारवाई भीके करेंगे। आगे भी ताकि अधी सदी को रैक्सिनेट हो सके और पूरे सहर का जो टार्गेट है कि पूरे सहर को रैक्सिनेट कर देना है उसमें हम लोग की बढ़ पूर को सब्सक्राइब आज कितने करल अच्छा है आपके सेंटर पर आज यहां पर हमारा लक्ष है लगवग 200-300 की पिसकता है ऐसे 1500 का वैक्सिन आया है आज यहां वैक्सिनेशन ट्राइब का स्वर्म क्या गया है जो चार दिन चलेगा तभी महलवासियों और जीलेवासियों से यह हैं नोलोध है कि वैक्सिन लेके हमारे प्रशासन के सहयोग से प्रोना वैक्षिनेशन का आज करम आज नौ जुलाई को चला रहा है जिसमें कर आज आज लेते हैं तो आपको तीन महिने के बाद दूसरा टीका लेना यह भी बताया जा रहा है यह बहुत जरूरी है कोविट से यह बचना है पूरे भारत वर्श को तो सभी लोगों को टीका लगाना बहुत ही जरूरी है साथ में जो भी गाउंदे हाथ में लोग हैं जो बच्चे एजुकेशन टावर यहां जो हमारा काइम लग रहा है जो भी बच्चे यहां पढ़ने आते हैं 18 साल सोपर जो भी हैं उनको यह ज़रूर करें कि हर अदमी टीका लें जन्नेवां कि रही कि आप डियम सब खुद आएं और आवेर्नेस के और हम लोग ही गली-गली अपने जागरूपता रहत को भेज कर सबको जागूप कर रहे हैं जिसमें देख रहे हैं कि बहुत अच्छी रिश्पॉंस आ रही है और स कि हमारे पास सेन्टर में सारी सुस Чणा से जर advances के नेकिक एलेएं के लिए महलाएं के लिए और यासरा हम ज़्याइज सब्सक्राइब प्लस उनसे विकाना चाहेंगे जो हमारे अंडर रहते हैं 18 प्लस विद्यर्थी जो जिनके लिए एजुकेशन टावर कोचिंग है वो हमेशा जागरूप के लिए लगें टीका नहीं लेना उनका काम है जागरूप करना तो जागरूप करें महले को गाउं को आगल बगल प्र प्रभाव रहता है अगर हमें पुर्णा से आगे लड़ना है तो टीका लगाना पड़ेगा वाकि सब लोग हैं हाँ पर जो अपने वेवस्था मैनेज देख रहे हैं प्रशाशनी को यस्था देख रहे हैं सब लोग को हम अपने तरफ से धन्यवाद कहेंगे खास करके रो तरफ से